जय हिंद दोस्तों, उम्मीद है आप लोग बहुत ही बढ़िया हो। मैं आप लोगों का फ्रेंड एक सोल्जर फिरदौस मंडल, आप लोग हाजिर हो प्री DEFENCE ACADEMY। दोस्तों एक बहुत ही बड़ा गुड न्यूज़ है, आज CRPF में एक नया नोटिफिकेशन दिया है जिसमें टोटल बारह हज़ार एक सौ अट्ठावन कांस्टेबल न्यू रिक्रूटमेंट होगा। तो जिस जिसको कांस्टेबल का सर्विस ज़रूरत है उसके लिए ये वीडियो है। और उससे पहले मैं एक रिक्वेस्ट सबको करूंगा, हमारा एक प्री Free Admission फॉर्म आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जो जो बंदा फ्री में कैसे सर्विस करना है ये जानकारी लेना चाहते हैं वो कर सकते हैं। तो दोस्तों अभी हम लोग ऑफिशियल साइट के ऊपर है, ये जो इम्पोर्टेंट नोटिस बोल के ये सेक्शन में आया। यहाँ पे जब 18 जून आ जाएगा तो वहाँ पे क्लिक करना है। जैसे अभी ये आ गया 18 जून, तो यहाँ से आपको पीडीएफ डाउनलोड करना पड़ेगा। और आप लोग लाइव देख रहे हो इसलिए थोड़ा इंतज़ार। तो यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है to be published in the gazetted office gazetted of India extraordinary. तो दोस्तों ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का फॉर्म है, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंदर पड़ता है और ये नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलेगा। तो अभी हम लोग टोटल वैकेंसी पहले देख लेंगे, उसके बाद हम लोग यहाँ से देख लेंगे ये मेल एंड फीमेल का वैकेंसी है, ये आपको मिल जाएगा कैटेगरी वाइज। तो थोड़ा सा इंतज़ार आपको करना पड़ेगा पूरा जानकारी जानने के लिए। दोस्तों ये पोस्ट का नाम है post of the name constable kitchen service. Total number of post है बारह हज़ार एक सौ अट्ठावन। दो हज़ार इक्कीस का ये वैकेंसी है, जिसके अंदर आपको मेल ग्यारह हज़ार आठ सौ साठ और फीमेल दो सौ अट्ठानबे है। तो दोस्तों यहाँ एक gazetted service group C non gazetted post है और ये लेवल 3 है, जिसको बेसिक पे इक्कीस हज़ार सात सौ से लेके उनसत्तर हज़ार एक सौ तक। तो दोस्तों लगभग स्टार्टिंग में तैंतीस से चौंतीस हज़ार रुपया मिलेगा जिसको सर्विस मिलेगा। और आपको हाइट वगैरह अभी देखना पड़ेगा, कौन-कौन एलिजिबल है दिस सर्विस के लिए थोड़ा देखना पड़ेगा। Age limit for the direct recruit जो 18 से 25 साल के अंदर ही हो, होगा, और जो एक सर्विस मैन होगा उसका जो रूल्स है उसके अंदर छूट मिलेगा। याद रखना जो एससी कैंडिडेट है और जो एसटी कैंडिडेट है उसको पाँच साल छूट मिलता है और ओबीसी कैंडिडेट को तीन साल छूट मिलता है। तो दोस्तों ये फ़ायदा जो रिज़र्व कैटेगरी है वो ले सकता है। और इसके लिए न्यूनतम जो एडुकेशन चाहिए वो चाहिए टेंथ क्लास पास, और मतलब बोर्ड का जो सर्टिफिकेट है वो होगा तो चलेगा। और N S Q F level one course in food processing ये वाला चाहिए, क्योंकि ये किचन का सर्विस है इसलिए ये वाला सर्टिफिकेट चाहिए। और साथ साथ फूड फूड का भी जो कुक का थोड़ा एक्सपीरियंस चाहिए। दोस्तों यहाँ पे हाइट ऑल कैंडिडेट्स का चाहिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर और चेस्ट चाहिए एक सौ चेस्ट 75 सेंटीमीटर और एक्सपेंड करना पड़ेगा पाँच सेंटीमीटर मतलब 80 सेंटीमीटर। फीमेल का हाइट चाहिए 155 सेंटीमीटर और इसका कोई चेस्ट का माप का ज़रूरत नहीं है। रिलैक्सेशन आपको मिलेगा जो एसटी कैंडिडेट है और जो रिजर्व कैंडिडेट है उसका आपको रिलैक्सेशन भी मिलेगा। जैसे एसटी जो कैंडिडेट है उसका 107 सेंटीमीटर मिलेगा। Relaxation minimum height for the all candidates belong to the scheduled tribe category, all the state, united territory और ऑल द डिस्ट्रिक्ट फॉलो बिलो. यहाँ पे जो एसटी कैंडिडेट है 107 सेंटीमीटर उसका हाइट चाहिए और चेस्ट चाहिए 75 टू 80 सेंटीमीटर और जो लेडी कैंडिडेट है 148 सेंटीमीटर उसका हाइट चाहिए। जो शेड्यूल ट्राइब कैंडिडेट हिल एरिया में रहता है उसका हाइट चाहिए 155 सेंटीमीटर, चेस्ट सेम है और लेडी के लिए एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर। तो आपको इस नोटिफिकेशन में पूरा जानकारी मिल जाएगा, आप लोग जाके देख सकते हो आपका कौन सा एरिया में कहाँ आपका घर पड़ता है। दोस्तों जो गोरखा बंदा है उसका लिए जो हाइट चाहिए वो है 155 centimetre, chest 75 to 80 centimetre और लेडी कैंडिडेट को 150 centimetre. Medium minimum height for the all candidates जो हिलिंग एरिया में नॉर्थ ईस्ट में बिलोंग करते हैं जैसे अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, सिक्किम, त्रिपुरा, नागालैंड, इसका हाइट चाहिए 160 सेंटीमीटर और इसको स्पेन करना पड़ेगा पाँच सेंटीमीटर चेस्ट, मतलब 75 टू 80, लेडी कैंडिडेट को 150। तो दोस्तों ऐसे करके आप पूरा जो जानकारी है वो देख सकते हो और ये ऑफिशियल साइट का न्यूज़ है, आप लोग भी जाके ये फॉर्म ज़रूर चेक कर लीजिए। याद रखना ये वाला जो फॉर्म आया है ये टोटल बारह हज़ार एक सौ अट्ठावन कैंडिडेट के लिए और ये है किचन सर्विस मतलब कुक के लिए। जो जो बंदा फ्री में Pre Admission करना चाहते हैं वो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ लिंक में जाके क्लिक कीजिए, जिसको मैं लाइव आके आप लोगों को जूम क्लास के थ्रू फ्री क्लास लूँगा और वो है Pre Admission क्लास। दोस्तों जिसको स्पेशल ट्रेनिंग में एडमिशन लेना है और हम लोग चैलेंज कोर्स में जिसको सर्विस नहीं होगा उसका हंड्रेड परसेंट जो कोर्स फीस है वो वापस करेंगे जितना उसका कोर्स फीस होगा। तो दोस्तों और टाइम नष्ट ना करके नीचे जाके आप ज़रूर इस कोर्स के ऊपर ध्यान दीजिए। सब बढ़िया रहिए। जय हिंद, जय भारत।